देखिए आज आप लोग प्रश्नावली 3.3 का प्रश्न क्रमांक तीसरा पढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले प्रश्न को आप लोग पढ़ेंगे कि दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, उन्हें एक जांच करना पड़ेगा। यानी कि सबसे पहले आपको बड़ा कोण निकालना पड़ेगा, इसके बाद छोटा कोण आपको बताना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका थोड़ा सा बेसिक आप लोग समझ लेंगे कि इसकी बेसिक क्या होती है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए संपूरक कोण, यहाँ पर लिखा है संपूरक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐसे दो कोण लेना पड़ेगा, ठीक है ना। यहाँ पर ऐसे दो कोण होते हैं जिनको आपस में जोड़ने पर, ऐसे दो कोण होते हैं जिनको आपस में जोड़ने पर 180 डिग्री होता है, ठीक है। 180 डिग्री होगा वो संपूरक कोण होगा, ठीक है। और ऐसे दो कोण जिनको आपस में जोड़ने पर, वो 30 डिग्री होता है, सॉरी 90 डिग्री हो जाएगा, ये पूरा कोण होता है, ठीक है। इतना तो आप समझ गए होंगे। यदि मतलब दो कोणों को आपस में जोड़ने पर यदि 180 डिग्री होता है ये संपूरक कोण हो जाएगा, और दोनों कोणों को आपस में जोड़ने पर यदि 90 डिग्री आता है तो ये हो जाएगा पूरक कोण, ठीक है। तो इसमें से सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा कि बड़ा कोण x degree और छोटा कोण y degree, ठीक है। इतना तो लगभग आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखने वाले हैं कि बड़ा कोण, ठीक है, ये हो जाएगा। सबसे पहले आप लिखेंगे माना कि बड़ा कोण, ये हो जाएगा बड़ा कोण वो बराबर हो जाएगा x degree. इसी तरह से दूसरा छोटा कोण दे रखा है तो आप छोटा कोण लिखेंगे, ठीक है। ये हो जाएगा छोटा कोण बराबर हो जाएगा y degree, ठीक है। इतना तो लगभग समझ गए होंगे। और आप जानते हैं कि क्योंकि यहाँ पर संपूरक दे रखा है, संपूरक मीन्स होता है कि दो कोणों को आपस में जोड़ने पर 180 डिग्री होता है, ठीक है। क्योंकि संपूरक दे रखा है तो आप यहाँ पर आसानी से लिख सकते हैं कि प्रश्न के हिसाब से, क्योंकि संपूरक लिखा गया तो ये हो जाएगा संपूरक। देखिए संपूरक का मतलब होती है कि दो कोणों को आपस में जब जोड़ोगे तो कितने डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। यहाँ पर 180 क्यों हो गया, क्योंकि संपूरक कोण है, आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर संपूरक कोण है, ठीक है। ये हो जाएगा संपूरक कोण, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसे समीकरण नंबर 1 देना है, ये हो जाएगा समीकरण नंबर 1। उसी तरह देखिए कि यहाँ पर बोला गया है कि बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है। तो ध्यान देना जब कम व अधिक की बात किया जाएगा तो 2 डिग्री के बीच में आपको घटाने का चिन्ह लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर चूंकि कम और अधिक बोला गया तो x और माइनस y, x और माइनस वाई के बीच आपको घटाने का चिन्ह लगाना पड़ेगा और बराबर हो जाएगा 18 बोला है अधिक तो 18 आपको बराबर में करना पड़ेगा। ध्यान देना कि जब अधिक और कम की बात किया जाए तो दोनों डिग्री के बीच में आप घटाने का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। ये हो जाएगा समीकरण नंबर 2, ठीक है। अब यहाँ पर आप चाहे इसे विलोपन विधि से हल कर सकते हैं या फिर प्रतिस्थापन विधि से हल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर विलोपन का विधि बोला गया तो हम विलोपन की विधि से हल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है समीकरण 1 व समीकरण 2 से, समीकरण 1 व समीकरण 2 से। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर इस क्वेश्चन को प्रतिस्थापन विधि से हल करना पड़ेगा, इसीलिए आप इसे प्रतिस्थापन विधि से ही हल करें, आप यहाँ पर विलोपन ना लगाएं, ठीक है। तो चाहे आप यहाँ पर समीकरण 1 से हल करना स्टार्ट कर सकते हो या समीकरण नंबर 2 से हल करना स्टार्ट कर सकते हैं, बट हम यहाँ पर समीकरण 1 से ही हल करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा गया समीकरण 1, तो समीकरण 1 के एक पहले देख के हम लिख लेते हैं। हो जाएगा x plus हो जाएगा 22 डिग्री और बराबर हो जाएगा 180 लिखा है तो 180 हमने लिख लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर चाहे तो आप x का मान निकालेंगे तो y का मान निकाल सकते हैं, बट यहाँ पर हम x का मान निकालेंगे। तो देखिए हम जब x का मान निकालेंगे तो x को पक्षांतरण नहीं करना है, तब y को पक्षांतरण करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर बराबर चिन्ह लगाएंगे और ये हो जाएगा 180 डिग्री। ध्यान देना y इधर प्लस में, आगे पक्षांतरण करेंगे तो हो जाएगा माइनस में, ठीक है। और इसको देना है समीकरण नंबर 3, ठीक है। अब ध्यान देना कि इस x के मान को समीकरण नंबर 2 में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि x का मान, ठीक है, x का मान समीकरण 2 में रखने पर, ठीक है, ये हम 2 में रख लिए, ठीक है। तो ध्यान देना कि यहाँ पर समीकरण 2 लिखा गया ना, तो समीकरण 2 को एक बार लिखना पड़ेगा। तो समीकरण 2 देखिए x plus Y बराबर सॉरी समीकरण 2 यहाँ पर है, तो ये हो जाएगा x minus Y बराबर 18 डिग्री, ठीक है। तो इसे हम लिख लेते हैं कि x plus हो जाएगा 22 डिग्री और बराबर हो जाएगा 18, ठीक है। तो ध्यान देना कि जहाँ पर x है, चूँकि x का मान दे रखा है 180 माइनस y दे रखा है, तो जहाँ पर x है वहाँ पर हम लिखेंगे 180 और माइनस हो जाएगा y, ठीक है, माइनस y और ये हो जाएगा y plus हो जाएगा y और बराबर हो जाएगा क्या 18 डिग्री, ठीक है। इतना तो समझ गए होंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर 118, तो 118 को आप अचल राशि की तरफ पक्षांतरण करना पड़ेगा। तो पहले बराबर का गया 18 तो 18 लिख लेना, फिर 180 को पक्षांतरण करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में, ठीक है। अब इसके बाद देखिए ये हो जाएगा माइनस बाई और माइनस हो जाएगा बाई, ठीक है। तो ध्यान देना कि माइनस माइनस प्लस होता है तो ये जुड़ जाएगा तो 2 बाई हो जाएगा, लेकिन चिन्ह के लगाओगे माइनस का, ठीक है। उसी तरह इसको इनको भी पक्षांतरण करेंगे तो 10 में 8 का घटाएंगे तो ये हो जाएगा 2 और बचा कितना ये 7, तो 7 में 1 घटाएंगे तो हो जाएगा 6, ठीक है, और ये हो जाएगा 1। इतना तो लगभग आप समझ गए होंगे।
ठीक है। अब इसके बाद ध्यान देना कि बड़ी संख्या के पहले माइनस हो जाएगा माइनस का चिन्ह और माइनस से माइनस कैंसिल भी कर देना, ठीक है। और y बराबर निकालोगे तो हो जाएगा 162 और 2 इधर गुणे में 2 और y के बीच गुणे का चिन्ह है, 2 को पक्षांतरण करोगे तो हो जाएगा भाग में, ठीक है। अब इसके बाद देखिए 2 मतलब यहाँ पर आपको करना पड़ेगा क्या, भाग, तो 81 आएगा। ध्यान देना अब इस y के मान को समीकरण 3 में रखना पड़ेगा, जो कि प्रतिस्थापन का नियम होता है, ठीक है। तो हम 3 में रख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने लिख दिया कि y के मान को समीकरण नंबर 3 में रखने पर, ठीक है ना, 3 में रखा गया तो 3 यहाँ पर देख सकते हैं कि समीकरण 3 लिखा गया है। देखिए x degree बराबर हो जाएगा 180 माइनस हो जाएगा y, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि x और बराबर हो जाएगा 180 माइनस हो जाएगा y, ठीक है। तो ध्यान देना कि यहाँ पर देखिए जहाँ पर y है ना वहाँ पर आपको करना पड़ेगा 81, यानी हो जाएगा 180 और माइनस हो जाएगा 81, ठीक है। तो जो x का मान आएगा तो 180 में 81 घटाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर है 10, तो 10 में से आप 1 घटाएंगे तो हो जाएगा 9, ये बचा 7, 17 में आप 9 घटाएंगे तो 9 हो जाएगा, 17 में 8 घटाएंगे तो 9 आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर x का मान 99 आ चुका है और y का मान 81 हो चुका है, ठीक है। तो इसको आप लिख सकते हैं, तो हम साइड में लिख लेंगे, आप नीचे ही लिखना आता है x का मान, आता है x बराबर कितना आया, अगर x बराबर 99 है तो 99 कर लेंगे और y बराबर क्या हो जाएगा बताइए, 81, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सही आंसर। इतना तो समझ गए होंगे, ठीक है। इस तरह से आपका सही आंसर हो गया। Thank you. उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आया होगा।